नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपके अपने YouTube channel SUNBIK Classes में। हम लोग प्लेटफॉर्म बुक में दिया हुआ एएलपी टेक्नीशियन के प्रैक्टिस सेट देख रहे हैं। आज प्रैक्टिस सेट नंबर छः देखेंगे, जिसमें दिया हुआ सभी पचहत्तर प्रश्नों को डिटेल सॉल्यूशन भी करेंगे। तो आइए शुरू करते हैं पहले प्रश्न से। पहला प्रश्न है कि सचिन और अंजलि शाम को एक दूसरे से आमने सामने खड़े होकर बात कर रहे थे। अगर अंजलि की छाया बिल्कुल सचिन के बाईं ओर थी तो सचिन किस दिशा में मुंह करके खड़ा था? अब शाम के समय सूरज किधर रहता है? तो पश्चिम की ओर रहता है। सूरज जो है वो पश्चिम की ओर रहता है। और अंजलि और सचिन आमने सामने खड़ा। अगर मान लिया कि ये अंजलि है और ये सचिन है, ये सचिन है, वो कह रहा है अंजलि का जो है वो सचिन के बाईं ओर छाया पड़ रहा है, तो सचिन की बाएं ओर इस साइड होगा, तो अंजलि का छाया कहाँ पड़ रहा है? इस ओर छाया पड़ रहा है। ये अंजलि के छाया है, अंजलि के छाया है। तो यहाँ पर देख सकते हैं कि सचिन के मुंह अगर दक्षिण दिशा में तभी इसके बायां ओर होगा, और अंजलि के मुंह किधर है? उत्तर दिशा में। तो आंसर जो हो जाएगा वो आंसर सी हो जाएगा। सचिन का दक्षिण दिशा में मुंह है, सूरज पश्चिम में है, और छाया अंजलि के जो है वो सचिन के बाईं ओर है। अगला प्रश्न है, नीचे दिए गए कथन और निष्कर्षों को ध्यानपूर्वक पढ़ें और यह निर्णय करें कि कौन सा निष्कर्ष कथन का तार्किक रूप से पालन करता है। कथन क्या है? पैसा बचाए, एक खरीदे तीन पाए, एक वाणिज्यिक ब्रांड का विज्ञापन है, ऐसा ये कथन में है। निष्कर्ष क्या कर रहा है? इस ऑफर के बाद ब्रांड की बिक्री में भारी वृद्धि हुई, ऐसा कुछ नहीं है कथन में। लोग खरीदने के लिए अधिक आकर्षित होते हैं यदि उनको समान भुगतान पर पहले से अधिक मिलने की पेशकश की जाती है। ये निष्कर्ष निकल के आ रहा है कि लोग तभी खरीदते हैं, आकर्षित होते हैं जब जिस भुगतान पे उससे और अधिक मिलने की संभावना हो, पेशकश की गई हो। तो आंसर हो जाएगा हमारा सी, केवल निष्कर्ष सेकेंड पालन करता है, फर्स्ट नहीं। दो वर्ष के बाद पाँच परसेंट प्रति वर्ष की दर से साधारण ब्याज और चक्रवृद्धि ब्याज के बीच अंतर कितनी धनराशि पर पच्चीस रुपये के बराबर है। अब मान लिया कि धनराशि आप एक सौ मान लीजिए, उस पर साधारण ब्याज क्या हो जाएगा? साधारण ब्याज हो जाएगा कितना दो वर्ष के लिए? सौ गुना दो गुना पाँच बटा सौ, यानी पाँच दूनी दस, कितना हो जाएगा ये? तो ये हो जाएगा एक सौ दस हो जाएगा। सॉरी, साधारण ब्याज कितना हो जाएगा? तो ये हो जाएगा दस हो जाएगा। और अगर चक्रवृद्धि ब्याज की बात करते हैं, चक्रवृद्धि ब्याज की बात करते हैं तो कितना हो जाएगा चक्रवृद्धि ब्याज? तो चक्रवृद्धि ब्याज सौ का एक साल में एक हो जाएगा कितना? पाँच, और यह इधर हो जाएगा पाँच, और इसका अगले साल भी तो इस पे पाँच पे जो ब्याज आया था उस पर भी ब्याज लगेगा कितना परसेंट? पाँच परसेंट, तो कितना हो जाएगा? जीरो दशमलव दो पाँच। टोटल चक्रवृद्धि ब्याज कितना हो जाएगा? चक्रवृद्धि ब्याज होगा दस दशमलव दो पाँच। अब दोनों में अंतर क्या है? दस दशमलव दो पाँच माइनस दस, चक्रवृद्धि ब्याज माइनस साधारण ब्याज में अंतर कितना हो गया? कर देंगे तो दशमलव दो पाँच हो जाएगा।
अगर दशमलव दो पाँच का अंतर आता है तब, जब हम मूलधन कितना माने थे, सौ माने थे, और यहाँ पर कह रहा है कि पच्चीस के बराबर होना चाहिए, तो एक का हो जाएगा सौ बटा दशमलव दो पाँच। अगर हम पच्चीस की बात करते हैं तो सौ बटा दशमलव दो पाँच गुना पच्चीस, पच्चीस पच्चीस कट जाएगा तब जब दशमलव ऊपर चला जाएगा, हटा देंगे तो आ जाएगा कितना, दस हज़ार। आंसर हमारे पास आ जाएगा, वो हो जाएगा ए। अगला प्रश्न है, यदि अस्सी परसेंट के बाईस परसेंट का एक्स परसेंट नौ सौ के पच्चीस परसेंट के बराबर हो तो एक्स बाई का मान क्या होगा। प्रश्न में कह रहा है कि अस्सी गुना बाई बटा सौ, इसका एक्स परसेंट बटा एक्स बटा सौ बराबर हो जाएगा कितना, नौ सौ गुना पच्चीस बटा सौ। बस इसे हल कीजिएगा तो एक्स बाई का जो मान आएगा वो नौ सौ गुना पच्चीस और गुना सौ बटा कितना हो जाएगा, अस्सी, बराबर हो जाएगा ग्यारह सौ पच्चीस गुना पच्चीस बराबर अट्ठाईस हज़ार एक सौ पच्चीस। आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। अगले प्रश्न पे चलते हैं, जब प्रकाश एक माध्यम से दूसरे माध्यम में प्रवेश करता है तो खाली स्थान क्या होता है। आंसर हो जाएगा डी, आपतित किरण आपतन बिंदु पर अभिलंब और अपवर्तित किरण सभी एक ही तल में होती है। जब प्रकाश एक माध्यम से दूसरे माध्यम में प्रवेश करता है तो आपतित किरण आपतन बिंदु एवं अभिलंब और अपवर्तित किरण सभी एक ही तल में होती है। एक माध्यम से दूसरे माध्यम में जाने वाली तरंग की दिशा में परिवर्तन को अपवर्तन कहते हैं। अपवर्तन आवर्धक लेंस, लेंस और प्रिज्म जैसे ऑप्टिकल उपकरणों की क्रिया प्रणाली का कार्य कुशल बनाता है। अगला है, जड़त्व किसी पिंड का वह गुण होता है जिसके कारण पिंड क्या होता है। आंसर हो जाएगा डी, अपनी विरामावस्था या एक समान गति को परिवर्तित करने में समर्थ नहीं होता है। जड़त्व किसी पिंड का वह गुण होता है जिसके कारण पिंड अपनी विरामावस्था या एक समान गति को परिवर्तित करने में समर्थ नहीं होता है। जड़त्व का अर्थ होता है वस्तु पर लगने वाले बल के कारण परिवर्तन का विरोध। यह वस्तु का वह गुण होता है जिसके कारण यह अपनी स्वयं की विराम या एक समान गति की अवस्था को विरोध नहीं कर सकता है। जड़त्व जो होता है प्रोपोर्शनल टू वस्तु के द्रव्यमान पे निर्भर करता है। और जड़त्व वस्तु के द्रव्यमान के बढ़ने से बढ़ता है तथा घटने से भी घटता है। अगला है, अर्थशास्त्र में जीएनपी का पूर्ण रूप क्या है, और इसका सही आंसर हो जाएगा वो होगा डी, ग्रॉस नेशनल प्रोडक्ट। अर्थशास्त्री में जीएनपी का जीएनपी का पूर्ण रूप है ग्रॉस नेशनल प्रोडक्ट है। जीडीपी में से उस देश में विदेशी नागरिक द्वारा अर्जित आय को घटाकर और विदेशों में उस देश के नागरिकों द्वारा अर्जित आय को जोड़कर जीएनपी प्राप्त किया जाता है। जीएनपी में से मूल्यह्रास को घटाकर एनएनपी प्राप्त किया जाता है। नेक्स्ट प्रश्न है, दिए गए कथन और धारणाओं को ध्यानपूर्वक पढ़ें और बताएं कि दी गई धारणाओं में कौन सी कथन में निहित है। कथन है, आपका बच्चे के प्रदर्शन को बेहतर बनाने के लिए बनाने का एक तरीका उसे निजी ट्यूशन दिलाना है, शिक्षक ने कहा। आपका बच्चे के प्रदर्शन को बेहतर बनाने का एक तरीका उसे निजी ट्यूशन दिलाना है, शिक्षक ने कहा। धारणाएं हैं, बच्चा पढ़ाई में अच्छा नहीं है। दूसरा, यदि बच्चा निजी ट्यूशन में नहीं ले रहा है तो वह बेहतर प्रदर्शन नहीं कर सकता है। इसका आंसर जो हो जाएगा वो हो जाएगा बी, ना तो एक और ना ही दो निहित है धारणाएं, क्योंकि बच्चे के प्रदर्शन को बेहतर बनाने का एक तरीका उसे निजी ट्यूशन दिलाना, इसका मतलब यह नहीं है कि जो बच्चा निजी ट्यूशन नहीं ले रहा है तो वह बेहतर प्रदर्शन नहीं कर सकता है एवं बच्चा पढ़ाई में अच्छा नहीं है यह कहना भी गलत होगा, क्योंकि ज़रूरी नहीं है जो बच्चा पढ़ाई में अच्छा नहीं वह निजी ट्यूशन लेता ही हो। अतः न तो ये धारणा है और ना ही दो निहित है। नेक्स्ट प्रश्न है, ठंडे का रेफ्रिजरेटर से वही संबंध है जो गर्म का खाली स्थान से है, और इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी ओवन। दो संख्याओं का एचसीएफ एवं एलसीएम क्रमशः तेरह एवं चार सौ पचपन है। यदि एक संख्या पचहत्तर एवं एक सौ पच्चीस के बीच में है तो वह संख्या क्या है? कह रहा है क्या है कि एचसीएफ तेरह है और एलसीएम जो है चार सौ पचपन है। तो चार सौ पचपन को अगर हम तेरह से तोड़ते हैं तो तेरह गुना पैंतीस होगा, तेरह को तोड़ेंगे फिर से तो पाँच गुना सात तो पैंतीस हो गया, यानी पहला जो हमारे पास आ रहा है वो तेरह गुना सात इक्यानवे हो रहा है, दूसरा जो आ रहा है तेरह गुना पाँच पैंसठ। यहाँ पर कह रहा है पचहत्तर और एक सौ पच्चीस के बीच में है, तो हमारे पास पचहत्तर एक सौ पच्चीस के बीच में कौन संख्या है, तो वो है इक्यानवे। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन बी। यदि एक गोले का व्यास तीन दशमलव पाँच सेंटीमीटर है तो गोले का कुल पृष्ठीय क्षेत्रफल क्या है, और इसका सही आंसर होगा कैसे निकाल लेंगे, तो सबसे पहले आर बराबर क्या हो जाएगा, तो तीन दशमलव पाँच बटा दो बराबर एक दशमलव सात पाँच सेंटीमीटर हो जाएगा। उसके बाद कुल पृष्ठीय क्षेत्रफल बराबर क्या होता है, फोर पाई आर स्क्वायर, यानी चार गुना बाईस बटा सात गुना एक दशमलव सात पाँच गुना एक दशमलव सात पाँच बराबर अड़तीस दशमलव पाँच सेंटीमीटर स्क्वायर हो जाएगा। अड़तीस दशमलव पाँच सेंटीमीटर स्क्वायर सी आंसर हो जाएगा। तत्वों के निम्न जोड़े में से कौन से जोड़े के दोनों तत्व संक्रमण तत्व है, और इसका सही जवाब हो जाएगा option C F E and P T. जिन तत्वों के परमाणु या किसी यौगिक में तत्व के कक्षक आंशिक रूप से भरे होते हैं संक्रमण तत्व या ट्रांजिशन मेटल कहते हैं। जैसे कौन कौन सा है, तो वो है F E, Z N, P T, C U. वर्ग तीन से बारह के तत्वों के संक्रमण तत्व या ट्रांजिशन मेटल कहा जाता है। एफ ई के परमाणु संख्या छब्बीस होता है और यह डी ब्लॉक एलिमेंट है। पी टी के परमाणु संख्या कितना होता है, अठहत्तर होता है। इसे एडम कैटलिस्ट भी कहते हैं। यह वर्ग दस एवं आवर्त छः का तत्व है। अगला है, टेनिस के एक गेंद को दो मीटर ऊंचाई से गिराने पर पृथ्वी से टकराकर यह केवल डेढ़ मीटर तक वापस उछलती है। टक्कर द्वारा इसकी ऊर्जा कितने भाग की हानि होती है? तो ऊर्जा का क्षय बराबर क्या हो जाएगा, ऊर्जा का क्षय बराबर हो जाएगा एक माइनस बाद में जो ऊंचाई हुआ है ऊंचाई एच टू बटा प्रारंभिक ऊंचाई से जो गिराया गया है, प्रारंभिक ऊंचाई से यानी एच वन जो दिया हुआ है, तो हो जाएगा वन माइनस एक दशमलव पाँच बटा दो बराबर हो एक माइनस तीन बटा चार बराबर एक बटा चार भाग। यदि दो वस्तु आपस से टकराती है तो इस घटना को क्या कहते हैं, संघट्ट कहते हैं। आंसर जो हमारे पास हो जाएगा एक बटा चार भाग। इतनी ऊर्जा कितने भाग की हानि होगी, एक बटा चार का। अगला प्रश्न है, सिरोही या सिरोही राष्ट्रीय उद्यान निम्नलिखित में से किस राज्य में स्थित है? और इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी मणिपुर। सिरोही या सिरोही राष्ट्रीय उद्यान मणिपुर राज्य में स्थित है। यह सिरोही लिली का एकमात्र प्राकृतिक का क्या है, आवास है। सुंदरबन राष्ट्रीय उद्यान कहाँ है? तो पश्चिम बंगाल में। सुंदरबन राष्ट्रीय उद्यान पश्चिम बंगाल। काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान कहाँ है? तो वो है असम में। और सिमलीपाल नेशनल पार्क कहाँ है? तो वो है उड़ीसा में। नेक्स्ट है, किसी सांकेतिक भाषा में 517 का मतलब ये है, 173 का मतलब ये है, इतना का मतलब ये है, तो सांकेतिक भाषा में एंड के अंक का चयन क्या होगा? और इसका सही आंसर हो जाएगा ए, 9 होगा। उस विकल्प का चयन कीजिए जिसमें दिए गए शब्द का वह संबंध नहीं दर्शाते हैं जो शेष तीन विकल्पों के शब्दों द्वारा दर्शाया जाता है। और इसका सही आंसर हो जाएगा ए, फल, पेड़। कार जो है एक क्या है, एक वाहन है, गाजर एक सब्जी है, तोता एक पक्षी है, लेकिन फल एक पेड़ नहीं है। तो ये जो है दर्शाता है, जो तीन विकल्पों शब्दों द्वारा दर्शाया जाता है उससे संबंध नहीं है। तो आंसर हमारा हो जाएगा ए। अगला प्रश्न है, यदि two x plus y minus three बराबर जीरो है तो अठारह x y plus y cube plus eight x cube minus सत्ताईस का मान क्या होगा? तो इस इक्वेशन से हल करना है और इसे निकालना है। तो आइए लिखते हैं, two x plus y minus three बराबर जीरो दिया हुआ है, टू एक्स प्लस वाई इधर रख लेते हैं और तीन को इधर ले जाते हैं और इसे भी होल क्यूब करते हैं, इसे भी होल क्यूब कर देते हैं। अब आइए इसे तोड़ देते हैं ए प्लस बी के होल क्यूब में, तो टू एक्स के power cube plus y cube plus three into two x y into two x plus y बराबर क्या हो जाएगा, सत्ताईस हो जाएगा। इसे सोल्व करेंगे तो आठ x cube plus y cube plus six x y गुना तीन बराबर सत्ताईस हो जाएगा। आठ x cube plus y cube plus अठारह एक्स वाई माइनस सत्ताईस बराबर जीरो तो हमारा आ गया। तो इसका मान कितना हो जाएगा, वो जीरो के बराबर हो जाएगा। अगला है पाइप ए और पाइप बी क्रमशः तीस मीटर तीस एम क्यूब पर आवर और चालीस एम क्यूब पर आवर पर एक टैंक भरते हैं, साथ में वह चार घंटे में टैंक भरते हैं। टैंक का आयतन क्या होगा? तो सबसे पहले ये दोनों की क्षमता कितना हो गया, तीस प्लस चालीस हो गया, कितना हो गया, सत्तर एम क्यूब पर आवर हो गया। अब कार्य बराबर क्या होता है, कार्य बराबर होता है क्षमता गुना क्या होता है, समय होता है। तो क्षमता कितना है, सत्तर गुना चार बराबर, यानी वही टैंक की क्षमता भी हो जाएगा दो सौ अस्सी मीटर क्यूब। आंसर जो हमारे पास हो जाएगा वो हो जाएगा डी। प्रश्रव्य तरंगों का उपयोग, और इसका सही हो जाएगा डी, उपरोक्त सभी प्रयोजन हेतु किया जाता है। गहरे जल में डूबी वस्तुओं की खोज तथा उनकी गहराई ज्ञात करने हेतु किया जाता है। यकृत, लीवर, अग्न्याशय, वृक्क, हृदय जैसे मानव अंगों के रोगों व असामान्यताओं को निदान हेतु भी किया जाता है। तेल व खनिज निक्षेपों को भूमिगत चित्रांकनों हेतु भी किया जाता है प्रश्रव्य तरंगों का सभी किया जाता है। आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। वह तरंग जिसकी आवृत्ति जो है वो बीस हजार, कितना से बीस हजार हर्ट्ज से अधिक होता है, उसे क्या कहते हैं, प्रश्रव्य तरंग कहते हैं। नेक्स्ट प्रश्न है, दो आवेश डी दूरी पर है, यदि उनके बीच डी बाई टू मोटाई के तांबे की प्लेट रखी जाए तो प्रभावी बल होगा। कूलम के नियम के अनुसार जो क्या है, एफ बराबर होता है K Q one Q two by डी स्क्वायर आवेश को निर्वात में रखने पर के जो है हो जाएगा one by four pi epsilon naught. F बराबर क्या हो जाएगा one by four pi epsilon naught Q one Q two by D square. अब कह रहा है डी बाई टू मोटाई की तांबे के प्लेट को रखने पर, तो के यहाँ पर जो हो जाएगा one by four pi epsilon naught और इप्सिलोन आर आ जाएगा। और इप्सिलोन आर का जो मान होता है अपेक्षिक परावैद्युतांक के लिए मान जो होता है वो क्या होता है, वो अनंत होता है। मान जो होता है वो अनंत होता है। एफ अब कैसे निकालें, one by four pi epsilon और आर के जगह पर क्या लिखेंगे, इन्फिनिटी लिखेंगे। क्यू वन क्यू टू बटा क्या लिखेंगे, डी स्क्वायर लिखेंगे। इसे सोल्व करेंगे और इप्सिलोन आर का मान इन्फिनिटी है, यानी इन्फिनिटी से भागा देंगे तो मान जो हमारा हो जाएगा वो जीरो हो जाएगा। तो इसका जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा क्या, डी हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न है, शिशिर घोष ने भारतीयों में राष्ट्रीयता की भावना जगाने के उद्देश्य से अठारह सौ पंचानवे में खाली स्थान की स्थापना की और इसका सही आंसर हो जाएगा बी, इंडियन लीग का। शिशिर घोष ने भारतीय में राष्ट्रीयता की भावना जगाने के उद्देश्य से अठारह सौ पंचानवे पचहत्तर में इंडियन लीग की स्थापना की। अमृत बाजार पत्रिका के संस्थापक मोतीलाल घोष और शिशिर कुमार घोष थे। अगला है, दिए गए विकल्पों में से असंगत को चुनना है। इसमें से विकल्पों में से कौन सा असंगत है वो देखना है। पी से आर गया है प्लस दो, आर से टी गया है प्लस दो, एस से जे गया प्लस दो, जे से एल गया है प्लस दो, ओ से क्यू गया प्लस दो और क्यू से एस गया है प्लस दो, डब्लू से बाई प्लस दो तो गया है लेकिन बाई से जेड है जो प्लस बन गया है, तो हमारे पास असंगत वो है डी। उस विकल्प का चयन करें जिसका तीसरे पद से वही संबंध है जो दूसरे पद का पहले से। लेखक, कलम, शल्य चिकित्सक, जरा हो जाएगा बी नस्तक। ए बी सी एक समबाहु त्रिभुज है, वो परिकेंद्र है, तो कोण ए ओ सी क्या होगा। यहाँ पर कह रहा है कि ओ जो है वो क्या है, वो परिकेंद्र है। यहाँ पर वो जो है परिकेंद्र है, लेकिन इसके अंदर जो है वो क्या है, त्रिभुज है। इसके अंदर एक त्रिभुज है, यहाँ पर देखिए एक त्रिभुज है, यहाँ से ओ हो जाएगा, यहाँ पे ओ हो जाएगा, ये दोनों सब, ये सब बराबर है, यहाँ पर बी हो जाएगा, यहाँ पर सी, यहाँ पर ए। अब कह रहा है ट्रायंगल ए बी सी में कोण ए बी सी बराबर कितना है, साठ डिग्री है। अब किसी चाप द्वारा केंद्र पर अंतरित कोण परिधि पर के कोण का दुगना होता है, यानी कोण ए ओ सी बराबर हो जाएगा टू कोण ए बी सी बराबर टू गुना साठ बराबर एक सौ बीस डिग्री। आंसर हो जाएगा सी एक सौ बीस। इसमें मेन है कि किसी चाप द्वारा केंद्र पर अंतरित कोण परिधि पर के कोण का दुगना होता है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित ग्राफ है 2005 से 2011 की अवधि के दौरान एक उद्योग के आयात और निर्यात के अनुपात को दर्शाता है। ग्राफ का अध्ययन कीजिए और उसके आधार पर पूछे गए प्रश्न का उत्तर दीजिए कि यदि 2009 में 2009 में कंपनी का आयात 420 करोड़ था तो निर्यात कितना होगा। आयात और निर्यात के मूल्यों का यह अनुपात दिया हुआ है। 2009 में ग्राफ का है तो आयात बटा निर्यात क्या हो जाएगा, तो होगा चौदह बटा दस बराबर हमारे पास जो हो जाएगा वो कितना हो जाएगा, 420 दिया हुआ है आयात, और निर्यात कितना निकालना है, निर्यात निर्यात बराबर हो जाएगा चौदह बटा दस। जब निर्यात बराबर निकालेंगे तो हमारे पास हो जाएगा चार सौ बीस गुना दस बटा चौदह यानी तीन सौ करोड़। कितना हो जाएगा? तीन सौ करोड़, ऑप्शन ए हो जाएगा। चौदह बटा दस इसलिए लिखे कि एक दशमलव चार यहाँ पर दिया हुआ है, इसी को नीचे दशमलव को लेकर चल गए हैं, तोड़ दिए तो चौदह बटा दस है। अगला है, जब किसी वस्तु को एक अवतल दर्पण के अनंत पर रखा जाता है तो उसका प्रतिबिंब निर्मित होता है, और इसका सही आंसर हो जाएगा ए, फोकस पर। जब किसी वस्तु को एक अवतल दर्पण के अनंत पर रखा जाता है तो उसका प्रतिबिंब निर्मित होता है कहाँ पे? तो वो होता है फोकस पे। किस तरह अगर ये हमारे पास जो है वो अवतल दर्पण है, यहाँ पर से ये आपको एफ है। अब अनंत से है कहीं पर कोई वस्तु रखा हुआ तो जो प्रकाश आ रहा है कहाँ अनंत से आ रहा है और वो कहाँ से एफ से होकर गुजरेगा, और इधर से भी है तो वो कहाँ से गुजरेगा, वो एफ से होकर गुजर जाएगा। तो हमारे पास जो निकल कर आता है कहाँ प्रतिबिंब बनेगा, तो प्रतिबिंब फोकस पर बनेगा। इस स्थिति में वस्तु के तुलना में प्रतिबिंब का आकार बहुत छोटा होता है, बिंदु मात्र होता है। इस स्थिति में प्रतिबिंब उल्टा और वास्तविक होता है। अगला है, निम्न स्थितियों में प्रेरित विभवांतर के परिमाण और दिशाओं पर विचार कीजिए। तो आइए करते हैं कौन सा है। किसी चुंबक के उत्तरी ध्रुव को एक स्थिर कुंडली की ओर रखकर इसके एक मीटर पर सेकंड की चाल से गतिमान होने पर, दूसरा है उसी चुंबक के दक्षिणी ध्रुव को उसी स्थिर कुंडली की ओर रखकर उसके एक मीटर पर सेकंड की चाल से गतिमान होने पर प्रेरित विभवांतरों के परिमाण जो होगा वो समान होगा। क्या होगा? समान होंगे, और उपरोक्त दोनों स्थितियों में उनके चिन्ह जो है वो क्या होंगे? विपरीत होंगे। तो आंसर जो हमारे पास हो जाएगा वो हो जाएगा सी हो जाएगा। बंद लूप में चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता को बदलने का तरीकों में है कि कुंडली को चुंबक के सापेक्ष घुमाकर या कुंडली को जो है वो चुंबकीय क्षेत्र के अंदर या बाहर ले जाकर या चुंबकीय क्षेत्र में रखी कुंडली को क्षेत्रफल बदलकर या किसी चुंबक को कुंडली को और उससे दूर ले जाकर किया जाता है। एक फार्मूला होता है फैराडे का कि बराबर ई बराबर माइनस एन डी फाइव बटा डी टी होता है। नेक्स्ट है, सत्रहवीं शताब्दी में मुगल सम्राट शाहजहां द्वारा निर्मित खाली स्थान लगभग 200 वर्षों तक मुगल सम्राटों का मुख्य निवास स्थान था। आंसर हो जाएगा ए, लाल किला दिल्ली। सत्रहवीं शताब्दी में मुगल सम्राट शाहजहां द्वारा निर्मित लाल किला जो दिल्ली में है लगभग 200 वर्षों तक मुगल सम्राटों का मुख्य निवास स्थान था। लाल किला का निर्माण कार्य 1648 ईस्वी में पूर्ण हुआ था। इस किले के पश्चिमी द्वार का नाम लाहौरी दरवाजा तथा दक्षिणी द्वार का नाम दिल्ली दरवाजा था। शाहजहां ने दिल्ली के निकट शाहजहानाबाद नगर की स्थापना की। कौन से विकल्प आकृति निम्नांकित आकृति श्रृंखला में प्रश्नवाचक चिन्ह के स्थान पर आएंगे? आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। नेक्स्ट देखते हैं, निम्नांकित चार आकृतियों में से तीन एक निश्चित प्रकार की समानता है और एक असंगत है, उस असंगत आकृति का चयन कीजिए। तो इसका आंसर जो हो जाएगा वो हो जाएगा बी फोर। अगला प्रश्न है नौ दशमलव तीन सात सात माइनस छोटी कोष्ठ बड़ी कोष्ठ है तीन प्लस जीरो दशमलव पाँच गुना छोटी कोष्ठ तीन दशमलव एक माइनस दो दशमलव तीन गुना एक दशमलव जीरो। तो पहले छोटी कोष्ठ का हल करेंगे, उसके बाद आगे का प्रोसेस करेंगे। जब इसे आप हल कीजिएगा तो हमारे पास जो आएगा वो कितना आ जाएगा, वो छः आ जाएगा। आइए देखते हैं, हल करते हैं। नौ दशमलव तीन सात सात माइनस छोटी कोष्ठ तीन प्लस जीरो दशमलव पाँच और गुना हो जाएगा यहाँ पर तीन दशमलव एक माइनस दो दशमलव तीन चार छः, क्योंकि दो दशमलव तीन गुना एक दशमलव जीरो दो किए हैं। आगे सोल्व करेंगे तो नौ दशमलव तीन सात सात माइनस तीन हो जाएगा प्लस जीरो दशमलव तीन सात सात हो जाएगा। इसे सोल्व करेंगे तो नौ दशमलव तीन सात सात माइनस तीन दशमलव तीन सात सात आंसर हो जाएगा छः, आंसर सी हो जाएगा। कोई ट्रेन एक समान चाल से 225 किलोमीटर की दूरी अढ़ाई घंटे में तय करती है। ट्रेन का उसी चाल से साढ़े चार सौ किलोमीटर की दूरी तय करने में कितना समय लगेगा? यहाँ पर दोनों चाल को सिर्फ इक्वेट कर देंगे तो एक का होता है दूरी बटा समय लगा, इसमें भी दूरी बटा समय कर दीजिए। आइए इसे रख देते हैं मान, दूरी दो सौ पच्चीस ये कितना पाँच बटा दो घंटे में तय करती है, साढ़े चार सौ ये कितना टी टू यहाँ निकाल देंगे, टी टू बराबर हो जाएगा पाँच गुना साढ़े चार सौ बटा दो गुना दो सौ पच्चीस, तो टी टू बराबर हो जाएगा पाँच। अभीष्ट समय जो हो जाएगा वो पाँच घंटा हो जाएगा, ऑप्शन ए हो जाएगा। परमाणु क्रमांक दस अठारह छत्तीस चौवन वाले तत्व खाली स्थान है, आंसर हो जाएगा बी अक्रिय गैस, इनर्ट गैस। परमाणु क्रमांक दस अठारह छत्तीस चौवन वाले तत्व अक्रिय गैस है। अक्रिय गैस के अंतर्गत helium, neon, argon, krypton, xenon और रेडॉन आते हैं। हीलियम की खोज फ्रैंकलैंड और लोकेयर ने किया था और हीलियम ब्रह्मांड में दूसरा सर्वाधिक पाया जाने वाला तत्व है, सबसे ज़्यादा पाया जाने वाला वो है हाइड्रोजन। नेक्स्ट है, आवर्त सारणी के किसी भी आवर्त में बाएं से जाने पर कक्षाओं की संख्या पर क्या प्रभाव होता है? और इसका सही आंसर हो जाएगा ए, एक समान रहती है। आवर्त सारणी के किसी आवर्त में बाएं से दाएं जाने पर कक्षाओं की संख्या एक समान रहती है क्योंकि उसके बाह्यतम कक्षा की संख्या एक समान रहती है। अगला है, भारतीय संविधान के अनुच्छेद चौवालीस के किस भाग में नागरिकों के लिए समान नागरिक संहिता का प्रावधान निहित है? आंसर हो जाएगा बी, भाग फोर। भारतीय संविधान के अनुच्छेद चौवालीस के भाग फोर में नागरिकों के लिए समान नागरिक संहिता का प्रावधान है। भारतीय संविधान के भाग तीन में मूल अधिकार का प्रावधान है और भाग छः राज्य शक्तियों के विस्तार से संबंधित है। भारतीय नागरिकता का उल्लेख भाग दो में अनुच्छेद पाँच से ग्यारह में किया गया और मौलिक अधिकार का वर्णन भाग तीन में किया गया है। एक कूट भाषा में रिबेल्स को इस तरह लिखा जाता है, उसी कूट भाषा में नाइट को क्या लिखा जाएगा? तो देखिए किस तरह लिखा गया है, R E B E L S, यहाँ पर है F S F C T M है। यहाँ से देखिए आर से प्लस एक किया गया है, ई से प्लस एक किया गया है, यहाँ से बी से प्लस एक किया गया है, ई से एफ किया गया, प्लस एक किया गया है, एल से हमारे पास एम किया गया है, एस से टी किया गया है, ये भी प्लस एक, यानी प्लस एक एक करेंगे तो के से प्लस जो करेंगे तो वो कहाँ हो जाएगा, एल हो जाएगा, एन के प्लस करेंगे तो ओ हो जाएगा। आई जी को अगर हम देखते हैं तो यहाँ पर एस जी हो जाएगा, I H T को देखेंगे तो यू आई हो जाएगा। तो आंसर हमारे पास हो जाएगा वो होगा सी। नेक्स्ट प्रश्न है, निम्नलिखित संख्या श्रृंखला में दो संख्याओं को कोष्टक के भीतर रखा गया है, श्रृंखला को ध्यानपूर्वक अध्ययन करें और श्रृंखला के संबंध में सही विकल्प चुनें। अब यहाँ देखिए एक सौ एक माइनस ग्यारह करते हैं तो कितना हो जा रहा है, वो हो जा रहा है नब्बे। और इसी तरह कितना है, एक हज़ार एक माइनस करते हैं एक सौ एक तो कितना हो जाता है नौ सौ। एक हज़ार कितना दस हज़ार एक से एक हज़ार एक घटाएंगे तो कितना हो जा रहा है नौ हज़ार, यानी हमारे पास इस पर एक शून्य हो रहा है, इस पर दो शून्य, इस पर तीन, यहाँ जो होगा वो कितना होगा चार शून्य होगा, और अगला बार जो होगा वो पाँच शून्य होगा। कितना होगा पाँच शून्य होगा। यानी हमें जो लास्ट वाला है इतना जो दिया हुआ है उसमें क्या है वो पाँच शून्य से है इन दोनों के बीच के अंतर, तो इसका जो आंसर हो जाएगा वो सी, दोनों कोष्टक संख्याएं सही है। क्या है दोनों जो है हमारे पास कोष्टक वाला वो संख्याएं सही दिया हुआ है, गलत नहीं दिया हुआ है, क्योंकि सब में घटाने पर नौ सौ नब्बे, नौ सौ, नौ हज़ार इस तरह का आ रहा है। नेक्स्ट है एक निश्चित कूट भाषा में प्रेजेंट को इतना लिखा जाता है, उसी कूट भाषा में स्टेट को किस प्रकार लिखा जाएगा। तो आइए लिखते हैं। सबसे पहले क्या किया है, प्रेजेंट को पी को कितना लिखा है सात लिखा है। पी का मान कितना होता है अंग्रेजी वर्णमाला में सोलह होता है, सोलह को एक प्लस छः जोड़ेंगे तो कितना होगा सात हो जाएगा। आर का अंग्रेजी वर्णमाला में कितना होता है अट्ठारह होता है, अट्ठारह को जोड़ेंगे एक प्लस आठ कितना हो जाएगा नौ हो जाएगा। और उसी तरह ई का अंग्रेजी वर्णमाला में पाँच होता है, तो ये पाँच एक ही है तो डायरेक्ट लिखा गया, यानी पी को सात, आर को नौ और ई को पाँच। अंग्रेजी वर्णमाला में जो अक्षर है उसे जो अगर सिंगल है तो सिंगल है, ऐसे नहीं तो उसे दो डबल डिजिट में है तो उसे जोड़ दिया गया है। उसी तरह स्टेट का है तो स्टेट का कितना होता है उन्नीस होता है, यानी नौ एक दस हो जाएगा। टी का बीस होता है, दो प्लस जीरो दो हो जाएगा। आई का जो क्या होता है एक ही होता है, आई सॉरी ए का एक ही होता है, टी का फिर बीस होगा तो दो होगा और ई का पाँच होगा, यानी दस दो एक दो पाँच होगा। आंसर जो हमारे पास आ जाएगा वो हो जाएगा सी। छत्तीस संख्याओं का औसत पैंतालीस माना गया है, बाद में यह पाया गया कि चौरासी को गलती से अड़तालीस पढ़ लिया गया है, तो दी गई संख्याओं का सही औसत क्या हो जाएगा। तो प्रश्न अनुसार कर रहा है छत्तीस का क्या है पैंतालीस, उसमें से क्या है अड़तालीस घटा देते हैं प्लस चौरासी जोड़ देते हैं, क्योंकि चौरासी को गलती से अड़तालीस पढ़ लिया गया है तो गलती है उसे घटा देते हैं, लेकिन पढ़ना कैसे चौरासी बराबर हो जाएगा छत्तीस गुना सही औसत हो जाएगा। यहाँ पर क्या होना चाहिए तो सही औसत बराबर हो जाएगा, सही औसत बराबर हो जाएगा कितना सोलह सौ बीस प्लस छत्तीस, अब बट्टा क्या हो जाएगा छत्तीस बराबर हो जाएगा छियालीस। यहाँ पर आंसर हो जाएगा, जब इसे काटेंगे तो छियालीस हो जाएगा, सही जवाब हो जाएगा सी। नेक्स्ट प्रश्न है कि यदि जीरो डिग्री से नब्बे डिग्री हो तो under root one plus cos x बटा वन माइनस कॉस एक्स को सरल कीजिए। तो आइए इसे हम तोड़ते हैं, क्या हो जाएगा वन प्लस कॉस एक्स बटा वन माइनस कॉस एक्स गुना वन प्लस कॉस एक्स बटा वन प्लस कॉस एक्स, इस तरह से तोड़ेंगे तो हो जाएगा हमारे पास वन प्लस कॉस एक्स के होल स्क्वायर अब बटा one minus cos square x, ये हो जाएगा वन प्लस कॉस एक्स बटा साइन एक्स हो जाएगा, वन माइनस कॉस स्क्वायर बराबर साइन स्क्वायर एक्स और दोनों के ये स्क्वायर में हो जाएगा, तो हो जाएगा वन प्लस कॉस एक्स बटा क्या हो जाएगा साइन एक्स, यानी वन बटा sine x plus cos x बटा साइन एक्स, ये हो जाएगा कॉस एक्स एक्स, और ये जो हमारे पास आएगा वो कितना हो जाएगा, वो कॉट एक्स के बराबर हो जाएगा। आंसर जो हमारे पास होगा वो D cot x plus cosec x. प्रभावी नाभिकीय आवेश के बारे में कौन सा कथन सही नहीं है? आंसर हो जाएगा बी, यह केवल नाभिकीय आवेश पर निर्भर करता है। प्रभावी नाभिकीय आवेश केवल नाभिकीय आवेश पर निर्भर करता है, यह कथन सही नहीं है। किसी परमाणु के नाभिक के द्वारा बाह्यतम कोश में उपस्थित इलेक्ट्रॉन पर लगाए जाने वाला आकर्षण बल प्रभावी नाभिकीय आवेश कहलाता है। वह नाभिकीय आवेश जो संयोजी इलेक्ट्रॉन के परीक्षण प्रभाव के बावजूद भी महसूस करता है, प्रभावी नाभिकीय आवेश कहलाता है। प्रभावी नाभिकीय आवेश परमाणु आकार के व्युत्क्रमानुपाती होता है और आवर्त में बाएं से दाएं जाने पर प्रभावी नाभिकीय आवेश का मान बढ़ता है। अगला है आईयूपीएसी नाम क्या है ये बताना है। एक यौगिक का नाम दिया हुआ है, फिगर दिया हुआ है, उसे नाम बताना है। तो इसका जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ए थ्री मिथाइल एक पेंटाइन हो जाएगा। यहाँ पर आप एक लिखिएगा, यहाँ पर दो, यहाँ पर थ्री, यहाँ पर जो हमारे पास सी टू एच फाइव को अगर तोड़िएगा किसमें तो C H two C H three में तोड़िएगा तो यहाँ पर हो जाएगा चार, यहाँ पर पाँच, तो थ्री मिथाइल एक पेंटाइन हो जाएगा। आंसर जो हो जाएगा वो होगा ए। निम्नलिखित में चौरासीवां ग्रैंड मास्टर खिताब विजेता कौन है? सही आंसर हो जाएगा सी वैशाली रमेश बाबू। वैशाली रमेश बाबू चौरासीवां ग्रैंड मास्टर खिताब विजेता है। वैशाली रमेश बाबू भारत की तीसरी महिला ग्रैंड मास्टर बनी है। कोनेरू हम्पी ग्रैंड मास्टर खिताब जीतने वाली पहली भारतीय महिला है। आर प्रज्ञानंद भारत के युवा शतरंज ग्रैंड मास्टर बने हैं। तमिलनाडु भारत का सबसे अधिक ग्रैंड मास्टर खिताब हासिल करने वाला भारतीय राज्य भी है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित श्रृंखला में अगले पद का चयन करें। आइए देखते हैं अगले बी से क्या गया है, डी गया है, प्लस दो है, डी से एफ है, प्लस दो है, एच है, प्लस दो, एस से जे प्लस दो, जे से एल प्लस दो, एस से प्लस दो क्या हो जाएगा, एन हो जाएगा। दो से चार से छः, आठ, दस, बारह, उसके बाद क्या हो जाएगा, चौदह हो जाएगा। आंसर जो हमारे पास आ जाएगा वो हो जाएगा डी एन चौदह। अगला प्रश्न है, यदि ए का अर्थ जोड़ना, बी का अर्थ गुना, सी का अर्थ घटाना, डी का अर्थ भाग है तो निम्नलिखित व्यंजक का मान क्या होगा? अगर प्रश्नानुसार अक्षरों को मान देंगे तो यहाँ पर हो जाएगा छः सौ पच्चीस भागा पाँच प्लस तिरानवे माइनस बाईस बाईस गुना आठ। आंसर जो हमारे पास आ जाएगा सोल्व करेंगे तो बयालीस, सही आंसर हो जाएगा डी। उस संख्या का चयन करो जो निम्नांक निम्नलिखित श्रृंखला में अगली संख्या क्या होगा। यहाँ पर जीरो है, प्लस दो किया है तो दो है, प्लस चार किया गया है, प्लस यहाँ पर छः किया गया है, ये प्लस आठ किया गया है, प्लस दस किया गया है, प्लस बारह किया गया है, प्लस चौदह किया गया है और छप्पन से बहत्तर में प्लस सोलह किया गया है, तो बहत्तर से प्लस अट्ठारह कर देंगे तो हमारे पास आ जाएगा नब्बे। यही हमारा आंसर हो जाएगा, बी हो जाएगा। चलिए, एक संख्या दिया हुआ है, एक श्रृंखला दिया हुआ है और एक सौ इक्यावन की माध्यिका ज्ञात कीजिए, इसकी माध्यिका ज्ञात करना है। तो सबसे पहले क्या है, संख्या को बढ़ते क्रम में हमें लिखना होगा तभी माध्यिका निकलेगा। तो बढ़ते क्रम या घटते क्रम, तो यहाँ बढ़ते क्रम में लिखते हैं एक सौ चालीस, एक सौ पचास, एक सौ इक्यावन।
एक सौ इक्यावन, फिर से एक सौ तिरपन, एक सौ तिरपन, एक सौ अंठावन, एक सौ अंठावन, एक सौ पैंसठ, एक सौ सत्तर है। और कुल पद कितना है? टोटल दस है। तो माध्यिका बराबर जो होता है, माध्यिका बराबर होता है वो क्या होता है? वो होता है दसवां पद बटा दो प्लस दस बटा दो पद के एक वा पद दोनों के जोड़ने के बाद वो दो से भागा देना है। यानी कहने का मतलब है कि पांचवा पद प्लस छठवां पद, छठवां पद को जोड़िए और दो से भागा दीजिए। तो पांचवा भी है एक सौ तिरपन और छठा भी है एक सौ तिरपन बटा दो। यहाँ पर यह है दो दो चार, ये पांचवा है, ये छठा पद है। तो दोनों के जोड़ने के बाद दो से भागा देंगे तो आंसर हो जाएगा हमारे पास एक सौ तिरपन, सही जवाब हो जाएगा बी। यदि पांच क्रमिक पूर्णांकों का योग एस हो तो उनमें सबसे बड़ा पूर्णांक एस से किस रूप से संबंधित होगा? यानी पांच जो पूर्णांक है, एक्स है प्लस एक्स प्लस वन है प्लस एक्स प्लस टू है प्लस एक्स प्लस थ्री है प्लस एक्स प्लस फोर है, सभी पूर्णांकों का योग कितना है? एस के बराबर है। तो ये हो जाएगा पाँच एक्स प्लस दस बराबर एस हो जाएगा। पाँच एक्स बराबर हो जाएगा एस माइनस दस, तो एक्स बराबर हो जाएगा एस माइनस दस बटा कितना हो जाएगा? पाँच हो जाएगा। अब कह रहा है कि उनमें सबसे बड़ा पूर्णांक एस से किस रूप में, तो सबसे बड़ा पूर्णांक क्या है? एक्स प्लस फोर है। एक्स के मान कितना हो जाएगा? तो एस माइनस टेन बटा पाँच प्लस चार, यानी हो जाएगा एस प्लस टेन, पाँच चार कितना होगा? एस प्लस टेन बटा पाँच। तो इसे जब आगे सोल्व करें तो एस प्लस टेन प्लस बटा पाँच ही आएगा, या ये हो जाएगा एस माइनस टेन प्लस ट्वेंटी या बटा पाँच। इसे जब सोल्व करते हैं तो आंसर हमारे पास आ जाएगा एस प्लस टेन बटा पाँच। आंसर कौन सा है? तो हो जाएगा ऑप्शन डी। निम्नलिखित में से किस अभिक्रिया में सजातीय संतुलन शामिल है? और इसका सही आंसर हो जाएगा, वो हो जाएगा, वो है A two N O two, two N two plus O two. सजातीय संतुलन वह है जिसमें अभिकारक एवं प्रतिफल समान भौतिक अवस्था में रहता है। एन ओ टू गैसीय अवस्था में है, एन टू गैसीय अवस्था में और ओ टू है जो गैसीय अवस्था में है, अतः यह सजातीय संतुलन है। एसिटिलीन में सिग्मा तथा पाई बंध कितने होते हैं? एसिटिलीन में तो एसिटिलीन का जो हमारे पास फार्मूला होता है सी ट्रिपल बॉन्ड सी, यहाँ पर एच, यहाँ पर एच। अगर सिंगल बॉन्ड है तो उसमें से एक सिग्मा बॉन्ड होगा, सिग्मा बॉन्ड होगा, यहाँ भी सिंगल है तो सिग्मा बॉन्ड होगा। और ट्रिपल बॉन्ड में जो होता है एक सिग्मा होता है, टू पाई होता है। तो हमारे पास जो आंसर आ गया वो सिग्मा कितना हो गया, चार, हम एक दो तीन, तीन सिग्मा हो गया, तीन जो हो गया सिग्मा हो गया और दो जो हो गया वो पाई बॉन्ड हो गया। तो आंसर हमारे पास आ जाएगा, वो हो जाएगा सी, तीन सिग्मा हुआ है। यहाँ पर देख लीजिए, अगर एक सिंगल बॉन्ड है तो सिर्फ सिग्मा होगा, डबल बॉन्ड है तो एक सिग्मा और एक पाई होगा, ट्रिपल बॉन्ड है तो एक सिग्मा और दो पाई बॉन्ड होगा। यहाँ पर ये इससे चेक करना है। छत्तीसवां एशियाई कुश्ती चैंपियनशिप 2023 में एकमात्र स्वर्ण पदक किसने जीते हैं? और इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए अमन सहरावत ने। छत्तीसवां एशियाई कुश्ती चैंपियनशिप 2023 में एकमात्र स्वर्ण पदक अमन सहरावत ने जीते हैं। इसमें रूपिन अंतिम पंघाल और निशा दहिया रजत पदक विजेता बने हैं। छत्तीसवां एशियाई कुश्ती चैंपियनशिप 2023 में एकमात्र स्वर्ण पदक किसने जीता है? तो वो हो जाएगा, तो वो होगा अपना अमन सहरावत। आयोजन कहाँ हुआ था? तो कजाकिस्तान के अस्ताना में हुआ था। अगला है L M N O P Q परिवार एक कॉलोनी में एक पंक्ति में बने घरों में रह रहे हैं। क्यू और ए ओ जो है एम के पड़ोसी हैं, एल और एन पी के पड़ोसी हैं। यदि ओ एल का निकटतम पड़ोसी नहीं है तो दिए गए विकल्पों में से क्यू निकटतम पड़ोसी कौन है? तो यहाँ पर हमारा होगा Q M O N P और एल, इस तरह रह रहे हैं, या फिर बन सकता है N P L Q M O, इस तरह भी बन सकता है। दोनों स्थितियों में स्पष्ट है कि क्यू का निकटतम पड़ोसी जो है वो जो है एम ही है। तो आंसर हमारे पास आ जाएगा, वो होगा सी। अगला प्रश्न है कि निम्न संख्या श्रेणी के आधार पर पूछे गए प्रश्न का उत्तर दे। बाएं से यह संख्या दिया हुआ है दाएं तक। यदि उपरोक्त श्रेणी की संख्या में से प्रत्येक विषम संख्या को हटा दिया जाए तो दाएं से आठवें स्थान पर कौन सी संख्या होगी? विषम संख्या अगर हटाते हैं तो हमारे पास संख्या होगा दो चार चार दो चार छः चार छः चार आठ। अब कह रहा है कहाँ? दाएं से आठवें स्थान पर। दाएं से आठवें स्थान पर जो आएगा वो संख्या कौन है? वो है चार। आंसर जो हो जाएगा वो होगा ए। उस विकल्प का चयन करें जिसका पांचवें अक्षर समूह वही संबंध है जो दूसरे अक्षर समूह को पहले अक्षर समूह से है और चौथे अक्षर समूह का तीसरे अक्षर समूह से है। तो यहाँ पर देखते हैं कि डी से जी गया है वो कितना प्लस तीन है, एक्स से एस गया है माइनस पाँच है और बी से आई गया है प्लस सात है। यहाँ भी देखते हैं कि के बी आर एन क्यू जो तीन माइनस पाँच और प्लस सात का है, तो यहाँ पर जे एन पी को देखेंगे प्लस तीन माइनस पाँच और प्लस सात के सीरीज करेंगे तो आंसर जो हमारे पास आ जाएगा वो कौन सा हो जाएगा? तो हो जाएगा बी एम आई डब्ल्यू. अगला प्रश्न है कि एक कुशल, अर्धकुशल और कुशल श्रमिक क्रमशः सात, आठ और दस दिन काम करते हैं, उन्हें अपने काम के लिए कुल तीन सौ उनहत्तर रुपया मिलते हैं। यदि प्रतिदिन के काम का अनुपात इस तरह है तो प्रशिक्षित कर्मचारियों के कुल कितना मिलता है? तो सबसे पहले तीन चार छः जो बटा में है उसे तोड़ देंगे तो कैसे होगा, एक बटा तीन गुना बारह करेंगे, बारह इसलिए कि तीन चार छः के एलसीएम जो है वो बारह है। अनुपात एक बटा चार गुना बारह करेंगे, अनुपात एक बटा छः गुना बारह करेंगे तो ये हो जाएगा चार अनुपात तीन अनुपात दो। अब कुशल कर्मचारी का हिस्सा कैसे निकालेंगे, तो वो सात दिन में काम करता है और इसका जो है प्रतिदिन काम का अनुपात कितना है वो चार है, तो सात गुना चार कर देंगे। अब बटा कितना करेंगे, सात गुना चार इसका प्लस आठ जो है आठ दिन में वो करता है अर्धकुशल वाला, और कितने तीन उसका अनुपात है काम का। अब प्लस कर देंगे दो गुना दस, अब गुना कितने रुपया में, तीन सौ उनहत्तर रुपया में। तो जो हम इसे सोल्व करेंगे तो हो जाएगा अट्ठाईस बटा अट्ठाईस प्लस चौबीस प्लस बीस गुना तीन सौ उनहत्तर, आंसर आ जाएगा एक सौ तैंतालीस दशमलव पाँच जीरो रुपया, आंसर हो जाएगा डी।
अगला प्रश्न है कि राम पचास रुपये प्रति दर्जन की दर से चालीस दर्जन अभ्यास पुस्तिका खरीदता है। पचास रुपये प्रति दर्जन के चालीस, यानी कितना टोटल रुपया लगाया, दो हज़ार रुपये लगे। उसमें से वह दस दर्जन जो है पंद्रह परसेंट लाभ पर बेचता है और तीस दर्जन पच्चीस परसेंट के लाभ पर बेचता है। तो पूरे सौदे में से कितने प्रतिशत का लाभ होता है, यानी दो हज़ार रुपया लगाया है, पाँच सौ रुपये में कितना खरीदा है, वो है दस दर्जन खरीदा है और उसको पंद्रह परसेंट के लाभ पर वो बेचा है, तो कितना हो गया, ये पचहत्तर रुपया उसे लाभ हुआ। अब बाकी जो पंद्रह सौ रुपया है तीस दर्जन का, उसे पच्चीस परसेंट के लाभ पे बेचता है, तो ये कितना हो जाएगा, तीन सौ पचहत्तर रुपया हो गया। अब दोनों में से लाभ कितना टोटल उसको हो गया, तो तीन सौ पचहत्तर रुपया प्लस पचहत्तर रुपया, टोटल कितना हो गया, वो हो गया चार सौ पचास रुपया उसे पूरा लाभ मिला है। तो लाभ परसेंट क्या हो जाएगा, लाभ परसेंट हो जाएगा लाभ गुना सौ और क्रय मूल्य, क्रय मूल्य कितना था, दो हज़ार रुपया, काट दीजिएगा, यहाँ पर हो जाएगा साढ़े बाईस परसेंट। आंसर जो हो जाएगा वो होगा सी। मानव पाचन तंत्र में खाली स्थान से पीत रस का स्राव होता है और इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो होगा डी, यकृत से। मानव पाचन तंत्र में यकृत से पीत रस का स्राव होता है। पीत आंत में उपस्थित एंजाइमों की क्रिया को तीव्र करता है। फाइब्रिनोजन नामक प्रोटीन का उत्पादन यकृत से ही होता है, जो रक्त में थक्का बनाने में सहायता करता है। अगला है, वह प्रक्रिया क्या कहलाती है जिसके द्वारा एक जीव मादा के रूप में जीवन आरंभ करता है और कालांतर में नर में बदल जाता है। इसका सही आंसर हो जाएगा ए, अस्थिपूर्वता। क्या कहते हैं, प्रोटोगेमी। वह प्रक्रिया अस्थिपूर्वता प्रोटोगेमी कहलाती है जिसके द्वारा एक जीव माता के रूप में जीवन आरंभ करता है और कालांतर में नर में बदल जाता है। हाल ही में अटपाडी कंजर्वेशन रिजर्व किस राज्य का नया कंजर्वेशन रिजर्व बना है? अटपाडी कंजर्वेशन रिजर्व किस राज्य का नया कंजर्वेशन रिजर्व बना है? सही आंसर हो जाएगा D, Maharashtra. Atpadi conservation reserve Maharashtra राज्य का नया कंजर्वेशन रिजर्व है। अटपाडी संरक्षण रिजर्व क्षेत्र में भेड़ियों, सियार, हिरण, लोमड़िया, सीवेट, खरगोश और अन्य स्तनधारियों के आवास को संरक्षित करने में मदद हेतु संरक्षित किया गया है। महाराष्ट्र सरकार ने कैनिड यानी जंगली कुत्तों के परिवार के संरक्षण के लिए अटपाडी संरक्षण रिजर्व में विशेष ध्यान रखा गया है। केवलादेव राष्ट्रीय उद्यान कहाँ है? राजस्थान में। और थोल झील पक्षी अभ्यारण्य गुजरात में। पोंग बांध झील हिमाचल प्रदेश में है। अगला प्रश्न कथन एवं निष्कर्ष के, आइए कथन देखते हैं। कुछ चतुर्भुज वर्ग है। यहाँ पर अगर हम चतुर्भुज करते हैं, चतुर्भुज है और ये जो है वो क्या है, वो वर्ग है। सभी वर्ग समचतुर्भुज है, यानी सभी वर्ग जो है वो क्या है, समचतुर्भुज है, चतुर्भुज है। तो इस तरह का हमें बनकर आ गया। अब देखिए निष्कर्ष में कोई भी चतुर्भुज समचतुर्भुज नहीं है, गलत है। सभी समचतुर्भुज वर्ग है, ये गलत है। कुछ चतुर्भुज समचतुर्भुज है, सही है। तो आंसर जो हमारे पास हो जाएगा वो हो जाएगा बी, केवल निष्कर्ष सेकेंड निकलता है। नेक्स्ट है, नीचे दिए गए वेन आरेख में पंचभुज क्रिकेटरों का प्रतिनिधित्व करता है, वर्ग शतरंज खिलाड़ियों का प्रतिनिधित्व करता है, वृत्त क्लर्कों का प्रतिनिधित्व करता है। आरेख में दी गई संख्याएं अशिष्ट में व्यक्तियों की संख्या का प्रतिनिधित्व कौन करता है? तो हमारे पास जो हो जाएगा ये जो बाईस है वही हमारा आंसर हो जाएगा। आंसर जो हो जाएगा कितने क्रिकेटर शतरंज खिलाड़ी है लेकिन क्लर्क नहीं, तो वह है बाईस, आंसर सी हो जाएगा। अगला प्रश्न है ब्लड रिलेशन का, ए प्लस बी का अर्थ है ए बी का भाई है, ए माइनस बी का अर्थ है ए बी की पत्नी है, इस तरह का इसमें दिया हुआ है। और एक इक्वेशन दिया हुआ है उसके अनुसार बताना है कि टी का पी से क्या संबंध है। तो सबसे पहले देखना है पी और एस में, पी जो है वो किसका, एस का यहाँ भाई है, क्या है, भाई है। और जो क्यू है वो क्या है, क्यू के पुत्री जो हो गया वो कौन हो गया, वो एस हो गया। ये क्या हो गया, पुत्री हो गया क्यू का। और उसके बाद आर गुना में ही है तो यानी आर के भी पुत्री कौन हो जाएगा, वो हो जाएगा क्यू। क्या होगा, क्यू हो जाएगा। अगला है टी की बात कर रहा है तो टी और किसमें संबंध है, आर में। टी और आर में, तो ये पति पत्नी हो जाएगा। टी जो है हमारे पास जो है वो पति पत्नी हो जाएगा। उसके बाद भी की बात कर रहा है तो भी जो है, भी के पिता है कौन है, वो है टी, पिता है। और यू आ रहा है तो यू के भी पिता है कौन, भी, यानी भी भी पिता है किसका, यू का, और टी पिता है भी का। अब पी और किसमें संबंध बताना है, पी और टी में, इन दोनों में संबंध बताना है। तो ये दोनों जो हो गए, एक क्या है संबंध है, तो नाना है। टी जो है पी का नाना है, आंसर हो जाएगा डी। दो पाइप ए और बी किसी टंकी को क्रमशः पंद्रह घंटे और अठारह घंटे में भर सकती है। टंकी को भरने के लिए दोनों पाइप एक साथ खोले जाते हैं। खाली टंकी कितने घंटे में भरेंगे, तो सीधे अभीष्ट समय बराबर निकाल लीजिए। अभीष्ट समय बराबर पंद्रह गुना अट्ठारह बटा पंद्रह प्लस अठारह डायरेक्ट कीजिएगा, नब्बे बटा ग्यारह आ जाएगा, आठ पूर्णांक दो बटा ग्यारह घंटा आ जाएगा। आंसर जो हो जाएगा ऑप्शन डी हो जाएगा। वे आवृत बीजी पौधे जिनके बीजों में दो द्विबीजपत्र होते हैं उन्हें कहा जाता है, और इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी द्विबीजपत्री पौधा। वे आवृत बीजी पौधे जिनके बीजों में दो बीजपत्र होते हैं उन्हें द्विबीजपत्री पौधे कहा जाता है। आवृत बीजी इस उपप्रभाग के अंतर्गत इन पौधों को सम्मिलित किया गया है। आवृत बीजी स्पर्मेटोफाइटा का उपसंघ है, स्पर्मेटोफाइटा का उपसर्ग है। अगला है, निम्न से कौन सा भोजन कार्बन डाइऑक्साइड और नाइट्रोजन युक्त अपशिष्टों को धूलित रूप से परिवहन करता है, धूलित रूप में परिवहन करता है। निम्न से कौन भोजन कार्बन डाइऑक्साइड और नाइट्रोजन युक्त अपशिष्टों को धूलित रूप में परिवहन करता है, और इसका सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ए प्लाज्मा। प्लाज्मा जो है भोजन, कार्बन डाइऑक्साइड और नाइट्रोजन युक्त अपशिष्टों को धूलित रूप में परिवहन करता है। प्लाज्मा रुधिर का कितना होता है, पचपन से साठ परसेंट होता है। जब पौधे के भाग की वृद्धि या गति प्रकाश की अनुपस्थिति में होती है तो इस क्रिया को क्या कहा जाता है, प्रकाश की अनुपस्थिति में अगर हो, इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी ऋणात्मक प्रकाशानुवर्तन, ऋणात्मक प्रकाशानुवर्तन। हाल ही में असम के सर्वोच्च सम्मान असम वैभव से किसे सम्मानित किया गया है? आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी रंजन गोगोई को सम्मान किया गया है। वर्तमान में असम के मुख्यमंत्री हैं हेमंत बिस्व शर्मा और गुलाब चंद कटारिया असम के राज्यपाल हैं। नेक्स्ट है, नीचे दी गई आकृति में कागज़ के टुकड़ों को मोड़ने के क्रम और उस मोड़े हुए कागज़ के काटने का तरीका दर्शाया गया है। इस कागज़ को खोलने पर यह कैसा दिखेगा? और इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी इस तरह के दिखेगा। उस विकल्प की आकृति चुने जिसमें दी गई आकृति सन्निहित है, आकृति को घुमाना नहीं है। इसका जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन सी। निम्नलिखित शब्दों को एक तार्किक और अर्थपूर्ण क्रम में अगर व्यवस्थित करें तो हो जाएगा सबसे पहले मिलियन, उसके बाद ट्रिलियन, उसके बाद क्वाड्रिलियन, उसके बाद क्विंट्रिलियन, उसके बाद ऑक्ट्रिलियन। आंसर जो हमारे पास आ जाएगा वो हो जाएगा सी।
यदि तीन सौ अट्ठाईस, चार सौ इक्यावन और छः सौ संतानवे का महत्तम समापवर्तक एच सी एफ एक्स है तो एक्स का मान किसके बीच होगा? यानी अगर हम तीन सौ अट्ठाईस को करेंगे दो के पावर तीन गुना इकतालीस, चार सौ इक्यावन को कर रहे हैं ग्यारह गुना इकतालीस, छः सौ संतानवे को करेंगे सत्रह गुना इकतालीस, यानी इकतालीस तो यहाँ पर कॉमन आ रहा है, तो एच सी एफ जो हमारे पास होगा वो कितना होगा, इकतालीस होगा, जो चालीस और चौवालीस के बीच में है। आंसर हमारे पास हो जाएगा, वो हो जाएगा डी। मवेशियों में मुख और पैरों के रोग किसके कारण होते हैं? और इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, विषाणु के कारण। मवेशियों में मुख और पैरों के रोग विषाणु के कारण होता है। पशुओं में विषाणु से कौन कौन सा रोग होता है? विषाणु से तो वह वो हो गया मुंह व खुड़ा की बीमारी जो कहते हैं, खुड़ा की बीमारी, पैरों का जो बीमारी हुआ। उसके बाद पशु प्लेग जो होता है, पशु प्लेग वो भी विषाणु से होता है, और रेबीज भी होता है वो विषाणु से होता है। लेकिन जीवाणु की बात करें तो गला घोटू रोग होता है, लंगड़ा बुखार होता है, और पशुओं का छूतदार गर्भपात जो होता है वो जीवाणु से ही आता है। आंसर हमारे पास यहाँ मुख और पैरों पूछ रहा है तो डी हो जाएगा। मौलिंग नेशनल पार्क किससे संबंधित है? मौलिंग नेशनल पार्क, और इसका सही आंसर हो जाएगा सी, अरुणाचल प्रदेश से। मौलिंग नेशनल पार्क भारतीय राज्य अरुणाचल प्रदेश में स्थित एक राष्ट्रीय उद्यान है। यह मुख्य रूप से ऊपरी सियांग जिले, पश्चिम सियांग और पूर्वी सियांग जिले के कुछ हिस्सों में फैला हुआ है। उन्नीस सौ बहत्तर में नामदफा राष्ट्रीय उद्यान के बाद यह राज्य में बनाया जाने वाला दूसरा राष्ट्रीय उद्यान था। अगला प्रश्न है कि योट्टा डी वन निम्नलिखित में किससे संबंधित है? योट्टा डी वन, और इसका सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा A, data centre. Yotta D one देश का सबसे बड़ा और उत्तर भारत का पहला हाइपर स्केल डेटा सेंटर है। इसे ग्रेटर नोएडा उत्तर प्रदेश में स्थापित किया गया है। नेक्स्ट प्रश्न है, किस राज्य की लाल चींटी की चटनी को भौगोलिक संकेत जीआई टैग प्राप्त है? लाल चींटी की चटनी को भौगोलिक संकेत जीआई टैग प्राप्त है और इसका आंसर हो जाएगा ए, उड़ीसा। उड़ीसा राज्य की लाल चींटी की चटनी को भौगोलिक संकेत जीआई टैग प्राप्त है। दुनिया के सबसे महंगे मशरूमों में से एक रूप में प्रसिद्ध जम्मू कश्मीर के गुच्छी मशरूम को हाल ही में भौगोलिक संकेत दिया गया है। जीआई टैग प्राप्त मूंगा सिल्क भी असम से संबंधित है और पहला जीआई टैग पश्चिम बंगाल के दार्जिलिंग चाय को मिला था। ये था एएलपी टेक्नीशियन के प्लेटफॉर्म बुक में दिया हुआ प्रैक्टिस सेट। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक एंड शेयर कर दीजिएगा। धन्यवाद।